दोस्तों, मध्य प्रदेश में वर्ष 2022-23 के लिए पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। S T, S C, O B C सभी कैंडिडेट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि अभी तक यहाँ पर जो स्कॉलरशिप के फॉर्म है मध्य प्रदेश स्कॉलरशिप पोर्टल 2.0 के माध्यम से भरे जाते थे ओबीसी के लिए और S T, S C, MPTAAS से भरते थे, लेकिन अब यहाँ पर सभी कैटेगरीज के लिए जो स्कॉलरशिप के एप्लीकेशन है वो mptaas portal के माध्यम से ही होंगे। मतलब सबसे पहले आप सभी को अपना हितग्राही प्रोफाइल क्रिएट करना होगा और उसी mptaas portal के माध्यम से अपना हितग्राही प्रोफाइल के माध्यम से आप पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं हितग्राही प्रोफाइल आप किस तरह बना सकते हैं उसका कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। mptaas portal में आप किस तरह से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड होंगे और किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इससे पहले हम ये देखें आप कैसे अपना हितग्राही प्रोफाइल बना सकते हैं। सबसे पहले आपके लिए जानना ये जरूरी है कि आखिर हितग्राही प्रोफाइल के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं और किन किन बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हितग्राही प्रोफाइल बनाने के लिए आपके पास आपका आधार कार्ड, समग्र आईडी, कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि जाति प्रमाण पत्र, मूल निवासी प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र होना चाहिए। ये सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ आप काफी आसानी से अपना हितग्राही प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट तीन डॉक्यूमेंट्स बताए हैं, आपका आधार कार्ड, आपकी समग्र आईडी और आपका कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि जाति प्रमाण पत्र, इन तीनों ही डॉक्यूमेंट में आपकी जो डिटेल्स हैं वो सेम होना चाहिए, तभी आप अपना हितग्राही प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि आपके समग्र आईडी में, आपके आधार कार्ड में और जाति प्रमाण पत्र में आपका जैसे कि डेट ऑफ बर्थ है तो तीनों में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपका एक सौ होना चाहिए। अगर तीनों में से किसी एक डॉक्यूमेंट में आपका डेट ऑफ बर्थ या कोई भी डेट अलग होगी तो अपना हितग्राही प्रोफाइल आप क्रिएट नहीं कर पाएंगे। तो इन चीजों का आपको ध्यान रखना है अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं। और एक चीज आपको और बता दूं कि आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है ना, जाति प्रमाण पत्र, वो आपका डिजिटल होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सभी डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास हैं तो चलिए हम देखते हैं कैसे अपना हितग्राही प्रोफाइल आप काफी आसानी से ऑनलाइन खुद ही क्रिएट कर सकते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं किस तरह अपना mptaas profile आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको इसकी वेबसाइट पर आ जाना है, tribal dot M P dot G O V dot in. Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके सीधे इस पेज पर आ जाएंगे। अब अपना नया प्रोफाइल बनाने के लिए आपको नीचे यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिल जाएगा, अकाउंट नहीं है, नया हितग्राही प्रोफाइल पंजीकरण, इस ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक कर देना, जिसके बाद आपके सामने यहाँ पर एक नया प्रोफाइल बनाने के लिए एप्लीकेशन आ जाएगा। इस तरह से आपके सामने पेज आएगा। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको आधार कार्ड के अनुसार पूरा विवरण डालना है, जो भी आपकी डिटेल्स है आपको आधार कार्ड के अकॉर्डिंग फिल करना है। जैसे कि सबसे पहले आपको आधार के अनुसार अपना नाम इंग्लिश में यहाँ पर लिखना है, उसके बाद आधार के अनुसार अपना नाम आपको यहाँ पर हिंदी में लिखना है। हिंदी में नाम आप कॉपी पेस्ट करके भी लिख सकते हैं या फिर गूगल इनपुट टूल के माध्यम से भी आप यहाँ पर अपना नाम हिंदी में लिख सकते हैं। उसके बाद अपना date of birth, father name और अपना जेंडर यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। सारी जानकारी आपको आधार कार्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पर डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट एड्रेस, जैसे कि आपका मकान नंबर, आपके गली या फिर कॉलोनी का नाम, उसके अलावा आपका क्षेत्र, परिसर है, सेक्टर, अपने शहर का नाम, अपना पिन कोड यहाँ पर आपको डाल देना है। एड्रेस डालने के बाद यहाँ पर आपको अपना एरिया सेलेक्ट करना है। आप शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं या फिर ग्रामीण क्षेत्र से, तो वो यहाँ से आप सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे। अगर आप शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर आपको अपना वार्ड का नाम, अपना स्थानीय निकाय वगैरह डालना होगा। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो अपने गांव का नाम, अपनी तहसील का नाम यहाँ से आपको डाल देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर शहर सेलेक्ट किया, सबसे पहले यहाँ पर अपने जिले का नाम हम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर अपनी तहसील का नाम आपको डाल देना है और क्योंकि हमने यहाँ पर शहर सेलेक्ट किया हुआ है तो यहाँ पर अपने वार्ड का नाम हम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, जो भी आपने स्कॉलरशिप फॉर्म में फिल करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर वैवाहिक स्थिति में आप सिंगल हैं या फिर मैरिड हैं वो आपको डाल देना है। अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं, अदरवाइज ये मैंडेटरी नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप मैरिड रहेंगे तो यहाँ पर आपको अपने लाइफ पार्टनर, जीवन साथी का नाम भी डालना होगा। उसके बाद आप आ जाएंगे जाति प्रमाण पत्र की जानकारी यहाँ पर आपको डालना होगा अपनी कास्ट सर्टिफिकेट की। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना जाति प्रमाण पत्र का सर्टिफिकेट नंबर डालना है। ध्यान रहे यहाँ पर आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो डिजिटल वाला ही एक्सेप्ट होगा, मतलब जो डिजिटल यहाँ पर सर्टिफिकेट है उसका नंबर ही यहाँ पर एक्सेप्ट होगा। तो उसका एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है, सर्टिफिकेट नंबर। उसके बाद जिस डेट में आपका सर्टिफिकेट इशू किया गया है, जारी दिनांक यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद नीचे आपसे पूछ रहा है क्या आप दिव्यांग की श्रेणी में आते हैं। अगर आप डिसेबिलिटी किसी तरह की आपको है तो यहाँ पर आप यस करेंगे, अदरवाइज इसको आप नो पर क्लिक रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना धर्म सेलेक्ट करना होगा, हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, जैन, बुद्धिज्म, जो भी यहाँ पर आपका धर्म है वो धर्म यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ये पूछ रहा है क्या आप अनाथ हैं, तो अगर अनाथ हैं तो यस करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर भी आप नो के बटन पर क्लिक करेंगे। अपनी साइट डाल देने के बाद यहाँ पर सुरक्षित करें एवं आगे जाएं का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। आप सबमिट करने के बाद यहीं पर देखिए लगभग 25 से 30% लोगों का जो फॉर्म है वो रुक जाता है और उनके सामने ये वाला पेज नहीं आता है। अब ये जो पेज है इसको आप जाति प्रमाण पत्र का पेज भी बोल सकते हैं, क्योंकि सबसे पहले पेज में आपने आपने जो भी जानकारी डाली हुई है वो आधार कार्ड के अकॉर्डिंग डाली हुई है। उसके बाद जब अपना सर्टिफिकेट नंबर डाल के आप सबमिट करते हैं तो इस तरह से आपके सामने जाति प्रमाण पत्र की जो जानकारी वो ओपन होकर आ जाती है। लेकिन कोई स्टूडेंट्स के सामने ये पेज नहीं आता है तो उनके लिए मैं आपको बता दूं, जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में ही आपको बताया था कि आपकी सारी जानकारी आधार कार्ड के अकॉर्डिंग होगी आपके जाति प्रमाण पत्र में और आपकी समग्र आईडी में, तभी आप अपना एप्लीकेशन कंप्लीट फिल कर पाएंगे। तो अगर आपके सामने ये वाला पेज नहीं आ रहा है, इसका सीधा सा मतलब यही है कि आपके आधार कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ डली है और जो डेट ऑफ बर्थ अपने फॉर्म में आपने शुरू में डाली हुई है वो डेट ऑफ बर्थ आपके जाति प्रमाण पत्र में नहीं डली है। मतलब आपकी डिटेल्स जो जाति प्रमाण पत्र में डली हुई है वो आधार कार्ड से डिफरेंट है। इस कारण से आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो एक्सेप्ट नहीं हो रहा है और आपके सामने ये पेज नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले आपको अपना जाति प्रमाण पत्र सही, सही करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही आपके सामने ये पेज अब ओपन होकर आ पाएगा, जिसके बाद अपना हितग्राही प्रोफाइल आप बना पाएंगे। तो इस तरह से हमारा जो जाति प्रमाण पत्र वाला पेज है वो ओपन हो चुका है। अगर आपका भी ओपन होता है तो यहाँ पर आप नीचे चेक बॉक्स पर टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सुरक्षित करें एवं आगे जाएं का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज आपके सामने आएगा समग्र आईडी का। इस पेज को हम बोल सकते हैं कि ये समग्र आईडी का पेज है। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी पर्सनल समग्र आईडी जो है वो आप डालेंगे। उसके बाद आपके यहाँ पर जो फैमिली आईडी है, जो आपकी परिवार की मेन आईडी है, वो यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पर समग्र विवरण प्राप्त करें का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। सबमिट करने के बाद अगर आपके सामने भी इस तरह का एरर आ रहा है, invalid date of birth from Samagra demographic, इसका मतलब ये है कि अब आपका जो आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है वो जाति प्रमाण पत्र से मैच हो रहा है, लेकिन आपके समग्र आईडी में जो डेट ऑफ बर्थ डला हुआ है वो आधार कार्ड से मैच नहीं हो रहा है। तो ऐसी कंडीशन में अपना फॉर्म आप नहीं भर पाएंगे। आपको सबसे पहले अपना समग्र आईडी सुधरवाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप यहाँ से आगे प्रोसेस कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी समग्र आईडी सही होगी तो इस तरह से आपकी समग्र आईडी के जो डिटेल्स हैं वो ओपन हो जाएंगी। इसका मतलब है कि आपका यहाँ पर समग्र आईडी भी ठीक है, जाति प्रमाण भी ठीक है और आधार कार्ड भी ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही आपके सामने इसकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी, यहाँ पर चेक बॉक्स पर आप टिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर सुरक्षित करें एवं आगे जाएं के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका आय घोषणा मतलब जो इनकम सर्टिफिकेट वाला पेज है वो यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, सारी चीज़ें ऑटो फिल है। केवल यहाँ पर आपको मेरा व्यवसाय जो लिखा हुआ है, यहाँ पर आपके फादर क्या करते हैं या फिर जो भी यहाँ पर सोर्स ऑफ इनकम है, आपकी मदर है या फिर फादर हैं, तो उनको यहाँ पर उनका जो सोर्स ऑफ इनकम है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। जैसे कि एग्रीकल्चर है, प्राइवेट जॉब है या फिर जो भी वो करते हैं तो वो यहाँ पर आप डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर कितनी सालाना आय आपको होती है आपके इनकम सर्टिफिकेट में, कितनी सालाना आय डली हुई है वो यहाँ पर आप डाल देंगे और वही सेम चीज़ यहाँ पर आपको शब्दों में डाल देना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मेरे परिवार के समस्त सदस्यों की कुल वार्षिक आय। तो यहाँ पर आपको एक रेंज मिल जाएगी, तो एक हज़ार रुपये तक है, सॉरी एक लाख रुपये तक है, या फिर एक लाख से डेढ़ लाख है, डेढ़ लाख से दो लाख है। तो जिस भी कैटेगरी में आपकी आय आती है, जैसे कि आपका सालाना अगर चालीस हज़ार रुपये है तो यहाँ पर आप अप टू वन लाख डाल देंगे। अगर आपकी सालाना एक लाख बीस हज़ार रुपये है तो एक लाख से डेढ़ लाख वाला ऑप्शन यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर आपको ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। और सबसे लास्ट में यहाँ पर नीचे देखिए आपको केवल यहाँ पर स्थान वाला जो ऑप्शन दिख रहा है तो यहाँ पर अपने जिले का नाम आप डाल देंगे। उसके बाद यहाँ जमा करें का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद सुरक्षित करें एवं आगे जाएं के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट यहाँ पर आपका मूल निवासी घोषणा यानी कि जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट वाला पेज है वो आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं करना है, केवल आप पर जो फोर्थ पॉइंट दिया हुआ है इस पर आपको सेकंड ऑप्शन मिल रहा है, मैं मध्य प्रदेश में पिछले दस वर्ष से निरंतर निवासरत हूँ, ये ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद उसी तरह यहाँ पर आपसे प्लेस स्थान का नाम पूछ रहा है तो यहाँ पर आपको अपने जिले का नाम सिंपली डाल देना है। उसके बाद यहाँ जमा करें।
उसके बाद सुरक्षित करें एवं आगे जाएं के ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे तो आपका जो प्रोफाइल है यहाँ पर आपके सामने एक पूरा प्रीव्यू आ जाएगा। तो इसकी सारी डिटेल्स एक बार आप चेक कर लें, अगर सारी जानकारी यहाँ पर सही है तो यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। यहाँ पर आप पासवर्ड डालेंगे, सेम यहाँ पर आपको पासवर्ड दोबारा से डालना होगा। पासवर्ड आप कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि आपका जो नाम हो गया वो आप डाल देंगे, उसमें फर्स्ट जो लेटर आपका कैपिटल डाल देंगे। उसके बाद आपको एक स्पेशल कैरेक्टर लेना है और कुछ यहाँ पर आपको नंबर्स लेने हैं। इस तरह से आपको यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड क्रिएट कर लेने के बाद यहाँ पर आप चेक बॉक्स पर टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ सबमिट करें का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप देख सकते हैं आपका जो प्रोफाइल है वो क्रिएट हो चुका है। ये आपका यूजर आईडी यहाँ पर आ चुका है। इसको आपको कहीं नोट करके रख लेना है या फिर इसको आप कॉपी कर लें। तो इसको आप नोट करने के बाद इसी के माध्यम से आप लॉगिन कर पाएंगे और जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया है उसी के माध्यम से आप इस पोर्टल पर लॉगिन कर पाएंगे। अभी फिलहाल आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट नहीं हुआ है। अभी आपका केवाईसी पेंडिंग यहाँ पर देखिए नीचे दिया गया है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको केवाईसी करना कंपलसरी है, उसके बाद ही आप फॉर्म भर सकते हैं। तो अपना केवाईसी करने के लिए सिंपली यहाँ पर आप लॉगिन की बटन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन की बटन पर क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना यूजर आईडी और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था वो पासवर्ड डाल देंगे। कैप्चा कोड आपको दिखाया जा रहा है, कैप्चा कोड डालकर लॉगिन की बटन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपका जो प्रोफाइल है यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। अब ये पूछ रहा है would you like to update DOB before e KYC, मतलब क्या आप अपना डेट ऑफ बर्थ केवाईसी के पहले अपडेट करना चाहते हैं। तो क्योंकि यहाँ पर हमने सारी डिटेल्स सही फिल की हुई है तो इसको हम नो पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने ये जो केवाईसी वाला पेज है इस तरह से आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपके पास आधार कार्ड नंबर है तो यहाँ पर अपना आप आधार कार्ड नंबर डालेंगे या फिर आप वर्चुअल आईडी भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर डालने के बाद ये जो कैप्चा कोड दिख रहा है कैप्चा कोड डाल के चेक बॉक्स पर आप टिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन है, वन टाइम पासवर्ड, ओटीपी और बायोमेट्रिक। तो आपके आधार कार्ड में अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो यहाँ पर ओटीपी वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर ओटीपी प्राप्त करें का जो बटन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उसमें आपको ओटीपी भेज दिया जाएगा। तो नीचे यहाँ पर देखिए आपको ओटीपी डालने का ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो ओटीपी आया वो ओटीपी यहाँ पर डालकर ओटीपी सत्यापित करेगा जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपके सामने इस तरह का एरर आएगा, इसको आप काट देंगे। अगेन यहाँ पर ओटीपी सत्यापित करेगा जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो ओटीपी वैलिडेशन आपका फेल हो जाएगा, इसको आप काट देंगे। सिंपली यहाँ पर आपको इस पेज को रिलोड कर लेना है। रिलोड करते ही आपका जो केवाईसी ऑटोमेटिक यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर अपना जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको अपना प्रोफाइल प्रिंट करना है तो यहाँ पर आप my profile के सेक्शन में चले जाएंगे। यहाँ पर देखिए आपको प्रिंट प्रोफाइल डिटेल्स का एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो प्रोफाइल है वो ओपन हो जाएगी। अपना प्रोफाइल आप पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक्सपोर्ट पीडीएफ का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो प्रोफाइल का पीडीएफ होगा वो डाउनलोड हो जाएगा, जिसको आप प्रिंट करके रख सकते हैं। और इसी के माध्यम से आपको फॉर्म भरना है और इसी पोर्टल के माध्यम से आपको फॉर्म भरना है।
फॉर्म अभी यहाँ पर सभी कॉलेज के चालू नहीं हुए हैं, तो जैसे यहाँ पर सभी कॉलेज के फॉर्म भरना चालू हो जाएंगे तो मैं आपको आगे का प्रोसेस अगले वीडियो में बताऊंगा, आप किस तरह से पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप एसटी कैंडिडेट हो, ओबीसी कैंडिडेट हो या फिर एससी कैंडिडेट हो, सभी के लिए यहाँ पर किस तरह से अपना आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं स्कॉलरशिप का कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। और भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट अगर आपके मन में है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आप समझ गए होंगे किस तरह अपना हितग्राही प्रोफाइल या फिर mptaas प्रोफाइल आप क्रिएट कर सकते हैं और वीडियो आपके काफी काम आया होगा। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हैं और आगे ये वीडियोस देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। फिलहाल के लिए दोस्तों मैं अंकुर चलता हूँ, आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसे ही किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching this video.